नमस्ते दोस्तो, स्वागेत आपका मेरे यूटुब चैनल पर और आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि वो मेरा कौन सा best ever advice होगा आपके stammering को ओरकम करने के लिए जो मैंने अभी तक शेयर नहीं किया है दोस्तो आपने अभी तक बहुत सारे यूटुब पर वीडियो देखे होंगे stammering कैसे ओरकम करना है और शायद आप मुझे बहुत दिनों से भी follow कर रहे है बट स्टिल आपकी दिमाग में एक सवाल आता है यार कि वो कौन-कौन से steps मुझे follow करने है ताकि मैं आपने stammering को बह करने तो मेरी आपसे बस एक ही अपेक्षा ही कि आप प्लीज इस वीडियो को एंड तक ज़रू देखेंगे क्योंकि मैं आपको इस वीडियो में step by step guide करना चाहूँगा कि वो आप कैसे अपने stammering को step by step follow करके उसको ओरकम कर सके बहुत ही कम समय में तो चलने शुरुआत करत अगर आपको अपने stammering को ओरकम करना है तो सबसे पहले आपको इन तिन स्टेप्स को follow करना पड़ेगा सबसे पहले स्टेप्स हो दोस्तों आपकी practice दोस्तों लोग कहते ही कि practice makes man perfect बट मेरा ये मानना है कि right practice makes man perfect अगर आप सही practice करते हो तो आपको सही result मिलता है practice करने से stammering और कम नहीं होती है आपको सही practice करनी पड़ती है तो सबसे पहला step आते दोस्तों आपका right practice उसमें दोस्तों दूसरा point ये आता या फिर दूसरी step ये आती वो है आपका implementation जो आप घर पर practice करते है क्या आप उसको बाहर implement कर पाते है या नहीं कर पाते और तीसरा द guarantee के साथ बोल सकता हो कि आपका stammering बहुत जल्द और कम हो सकता है तो अब हम step by step ये देखते कि आपको कौन क्सी practice करनी चाहिए कैसे आपको implement करना रों कैसे आप उसमें consistent रह सकते है चले देखते बट make sure आप इस video को end तक जरू देखेंगे right practice कैसे करनी है वो explain करने से पहले मैं आपको simply एक छोटा सा question पूछना चाहूँगा दोस्तो अगर आपके सर में दर्ध है अगर आपको headache है तो आप अगर doctor के पास जाते है तो doctor आपको सरदर्ध की गोल देता है या फिर कुछ और गोली देता है तो आपका answer क्या होगा कि वो हमें सरदर्ध की गोल देता है क्योंकि doctor को पता है कि problem क्या है इसलिए उसने आपको recommend भी सही किया है वैसे ही दोस्तो जब आप किसी भी problem का solution देखना चाहते है तब सबसे पहले गोली लेने से पहले practice करने से पहले ये जरूर देखना चाहिए कि आपका exactly pain point आपका exactly problem क्या है क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग बस ऐसे ही practice कर रहे है बहुत सालों से बड़ उन्होंने अपने problem को identify ही नहीं किया है अब आपका question यह आता है कि हम अपने problem को कैसे identify करें दोस्तो simple इसका answer यह है कि अगर आपने अपने आपको कुछ ऐसे questions पूछे कि मुझे problem exactly क्या है क्या मेरा speed का problem है क्या मेरा fumbling का problem है क्या मुझे specific किसी word में problem है क्या मेरा breathing का problem है क्या में किसी particular इंसान के सामने अटकता हूँ क्या में sinner के सामने अटकता हूँ अगर आप अपने problem को identify कर तो आपका वैसे आदा problem यही पर solve हो जाता है अगर आपको अभी भी confusion है तो आप pain paper लेकर वहाँ पर कुछ अपने words लिखे जहाँ पर आपको problem है कुछ situation को आप manage किजे वहाँ पर लिखिए कि आपका exactly situation में किस तरह का problem आता है तो सबसे पहले आप एक pain paper लेकर उस पर लिखेगा कि आपको किस तरह का problem है कि जब तक आप अपने उस problem को वहाँ पर लिखते नहीं है तब तक आपको अपना right practice क्या करना है वो समझ में नहीं आएगा तो जब आप अपने pain paper को लेकर वहाँ पर लिखेंगे तो आपको एक बात पता चलीगी कि मैं इतने सालों से जो practice कर रहा था वो बिल्कुल अलग था और ये तो कुछ अलग ही निकला दोस्तो अगर आप ये मानते हैं कि मुझे नहीं पता कि मैं कैसे अपने problem को identify करूँ तो दोस्तो मैं आपको एक ही question पूछना चाहूँगा कि problem जो है वो आपका है आपने create क्या है या फिर वो आपके साथ बहुत सालों से है तो आपको exactly पता है कि आपका problem क्या है हाँ ये हो सकता है कि as a expert मैं आपको कुछ बता सकता हूँ बट इस video में मैं आपको यही बता सकता हूँ दोस्तो कि आपका problem आपसे बहतर कोई नहीं जानता तो प्लीज आप सबसे पहले आपका problem लिखे और फिर हम उसके उपर बात करते right practice करने की दोस्तो practice doesn't make man perfect right practice makes man perfect तो अगर आप सही practice करते है तो आपको सही result मिलता है अगर आप मुझे बहुत सालों से follow कर रहे अगर आप मेरा बहुत सारा videos देखकर practice करते है और still आप confuse है कि हम इनने से कौन सी practice करे तो मैं आपको simply यहाँ पर 4 ऐसे practice recommend करूँगा जो आपको daily करने चाहिए दोस्तो सबसे पहली practice वो है आपके breathing के regarding practice अगर आपका breathing सही से चलता है अगर आपका breathing बहुत दी calm, relax है तो आप यह दिखते है कि आपके speaking में आपको improvement मिलती है दोस्तो breathing and speaking दोनों अलग-अलग concept है जब आप बोलते हो वहाँ पर breathing पर focus नहीं करना चाहिए और जब आप breathing करते हो आप बोलना नहीं चाहिए तो मैं आपको सबसे पहले recommend करूँगा practice में वो है दोस्तो belly breathing दोस्तो belly का मतलब होता है पेट और आपको पेट में सास लेनी है और आपको नाक से सास को छोड़ना है अगर आपको belly breathing कैसे करना हो पता नहीं है तो please एक बार description box में चेक करना है इस वीडियो के वहाँ पर आपको free video course की link मिलेगी वहाँ पे click करना तो वो आपको redirect करेगा मेरे free video course में उसमें सबसे पहले दिन में आपने बता है belly breathing तो सबसे पहले आपका practice का होगा daily सुपर उटने के बाद 10-15 मीट belly breathing करना है उसके बाद दोस्तों आपको करना है mouth की exercise जो हमारा same एक video course में मैंने define के कि वहाँ पर आपको mouth exercise कैसे करने है उसमें simply आपको सबसे पहले mouth के expression बनाने और उसके बाद आपको e and o की practice करने जिससे आपका ही जो mouth यो बहुत ही अत्य से activate हो जाए यह आपकी होगी second practice सुबह की उसको आप 5 बार कर सकते हैं मतलब कि आपने belly breathing किया 10 से 15 मिट उसकर आपने 5 मिट के e and o या फिर expression की practice आप दोस्तों बात करते हैं तिसरे practice की वो है आपका singhasan दोस्तों singhasan एक बहुत अच्छा आपके लिए yoga है जो आपको daily करना चाहिए जिससे आपके अंदर का fear है बात करने का वो निकल जाता है अगर आपको singhasan कैसे करना पता नहीं है तो description box में मैं आपको link दे दूँँगा कि मैं सियासन कैसे करता हूँ तो सबसे पिल आपको belly breathing फिर a and और आपको उसके बात करना है singhasan वो भी बस 5 बार ही करना है सुबह 5 बार से ज्यादा मत कीज़े क्योंकि अगर आप singhasan को ज्यादा time try करते तो आपके गले में problem आस है तक कि उसमें आपको pressure बनता आपके गले में और दोस्तो चोथी practice यह होगी singhasan करने के बार कि आप एक जगा पर बैठ कर आपकी जो भी local language है उस local language में कोई आप newspaper लो या फिर उसमें आप कोई book लो वो language जिसमें आप daily business पर बात करते हैं आपको उस language में read करना है कम से कम 20 मिनिट अब दोस्तो आपका question यह सकता है कि reading exactly कैसे करने है तो दोस्तो reading करने है आपको उस speed में जैसे कि आप बाहर बात करते हो जैसे कि दोस्तो मैं अब आपके सामने जिस तरह से वीडियो को shoot कर रहा हूँ इस तरह से मैं आप बात कर रहा हूँ उसी प्रकार से अगर मुझे reading करना तो मैं आपको strongly recommend करूँगा यह चार practice जिसमें सबसे पहलाएगा belly breathing फिर E&O उसके बाद singhasan उसके बाद आपको करना है reading तो description box में आपको link मिलेगी वहाँ पर आप check कर सकते belly breathing and E&O singhasan के लिए हमारा separately video मैं आपको share कर दूँगा और reading की practice आपको खुद से करनी है तो इस तो यह होगी आपकी सही practice आपके problem के उपर solution के regarding और इसके बाद अगर आप कूछ करना था उसके बाद कर सकते है बड़ I think यह आपके लिए 4 practice sufficient है और दोस्तों अब हम बात करते हमारे next steps के लिए कि हमको implementation कैसे करना चाहिए अब हम बात करते कि आपको implementation मतलब कि आपको experience कैसे लेन चाहिए एक बात हमेशा याद रखे जब आप घर पर practice करते हो और जब आप बाहर बात करते हो दोनों में बहुत ज़्यादा फरक होता है अगर आप बस घर पे practice करके यह मानते हैं कि हम तो practice कर रहे तो हमारा stammering ऐसे ओरकम होना चाहिए तो आप गलत है अगर आपको stammering को करना है तो सबसे important point यह आता है कि अगर हमने 50% अगर हमने weightage practice को दिया है तो हमारा 50% weightage implementation के उपर होना चाहिए तो जब आप right practice घर पर कर लेते हैं उसके बाद सही concept आता है वो होता है implementation का और दोस्तो implementation आप लोगों के सामने घर पर या फिर बाहर करना आपके लिए सबसे important है क्योंकि वो real life है तो अब आपका question यहा सकता है कि हम लोग implementation कैसे करें हमेशा याद रखे कभी भी बहुत लंबी चलांग नहीं मारना है हमेशा आपको small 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 steps ही लेने है तो अगर मैं आपको small small steps की बात करूँगा तो यह होगा implementation में कि क्योंना आप जो practice करते हैं जैसे आपको बाहर बोलना है क्योंना आप अपने घर पर किसी से daily इसी speed में इसी way में बात करना start करें क्योंकि आप घर पर बहुती comfortable feel करते हैं दूसरा step दोस्तों यह हो सकता है कि अगर आपको बाहर के लोगों से बात करना है तो क्योंना आप उन लोगों से बात करें सबसे पहले जो अब आपका question यह है कि इस तरह के लिए हमको कहा मिलेंगे तो दोस्तों हमने बहुत सारे save free whatsapp group बना लिये है तो उसके link आपको description box मिल जाएगी whatsapp group को join करने की अगर आपने हमारा form submit कैई वट still आपको कोई respond नहीं मिल अभी तक whatsapp group को join करने के लिए तो आप हमें directly हमारे whatsapp number प whatsapp group तो हम आपको अपने free whatsapp group में add कर देंगे जहाँ पर आप बहुत सारे लोगस से daily basis पर whatsapp call whatsapp video पर बात कर सकते हैं वो बिलकुल free whatsapp group है सभी के लिए दोस्तो इसके बाद आप क्या कर सकते हैं कि आपके घर के आसपास जो भी shopkeeper है जो भी vegetable owner है क्या आप उनसे चोटी मूटी बात extra कर सकते हैं बिलकुल आप उनसे कर सकते हैं तो क्यों ना आप ऐसे चोटे चोटे steps लेना start करें implement करने के लिए या फिर क्यों ना आप ऐसा कोई training जोइन करें speaking के regarding जहाँ पर आपको help मिले जादा बात करने की अगर आप मेरे उपर trust करते हैं अगर आपको लगता है कि मैं आपके इसमें help कर सकता है तो आप मेरा training form submit कर सकते हैं जो की description box में है हमारे तरब सबको पूरी 100% support and help मिलती है आपने stammering को औरकम करने के लिए बद दोस्तो problem यह है कि हमारे batches almost full हो जाते बहुती कम समय में तो अगर आप interested है हमारी training को join करने के लिए प्लीज आप अपना form बहुत दिन पहले submit किजे ताकि जब हमारा next batch start हो तो हम आपको वहाँ पे enroll कर सके और दोस्तो अगर आपको लगता है कि आपको इससे भी जादा कुछ implement करना है implement करना है तो दोस्तो आपको एक चीज़ हमेशा अपने दिमाग में ये fit करनी चाहिए कि आपका कोई भी दिन बिना implement के नहीं जाना चाहिए मतलब आप जब भी बाहर जाने वाले है make sure आप कम से कम इससे तीन लोग से जरूर बात करेंगे जान बुझकर क्योंकि आप रियल लाइप में जाकर बात करते हैं वो बहुती फरक होता है तो मैं आपको बस एक ही चीज़ recommend करूंगा कि आप हमारे whatsapp ग्रूप को join कीजे और जब भी आप बाहर जाते हैं for example अगर आप बाहर नहीं जा सकते बट still क्या आप अपने phone से अपने friends को अपने family member को अपन क्योंकि मैं आपको अभी भी फिर से वही बात बतना जाओंगा कि practice करने से stammering और कम नहीं होती है implementation is most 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 important so make sure जब आप रात को सोने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर आपके दिमाग में ये जरुर आना चाहिए कि यार हमने आज कुछ किया मैंने आज कुछ किया और मुझे आज अच्छे से नीद आ जाएगी तो ये अगर आपके दिमाग में implementation वाला concept है तो मैं आपको लिख के रहेता दोस्तों कि आपका stammering बहुत जल्दी और कम या फिर आप जबी जिस जगा पर है वहाँ से आप बहुत अच्छे से improve करने वाले है stammering या फिर speaking के regarding so I think आपको ये implementation का part समझ में आया है मैं आपको फिर से एक बार repeat करना चाहूँगा बहुत बड़ी छलांग नहीं लगाना है step by step कच्छवे की चाल चलके आपको race को जीतना है और दोस्तों अब हम बात करते है consistency आपको कैसे maintain करनी चाहिए हमने अभी तक सीखाए कि right practice कैसे करना है implement कैसे क बात करने वाले कि इन दोनों में आपको कैसे consistent रहना है तो अब हम बात करते कि consistent रहने का क्या formula होता है मैंने आपको introduction पार्ट में ये बताया था कि stammering is a bad habit of speaking दोस्तों जब हम बात करते किसी आदत की तो आपको पता है कि आदत को change करने के लिए कितने दिन लगते और I think आप सबी ने उसमें comment box में लिखाई कि आपको 21 दिन लगते बट दोस्तों कभी-कभी आप सबी को 21 दिन से भी जादा दिन लग सकते जब आपकी आदत बहुत पुरानी और थोड़ी सी difficult आपकी वो आदत है निकलने के लिए तो सबसे पहले मैं आपको recommend करना चाहूँगा कि आप किसी भी चीज़ को करते समय अगर आपने उसमें consistency दिखाईए कम से कम 21 दिन तक और वहाँ पे भी अगर आपको result नहीं मिलता है so make sure आप थोड़ा और उसको extend जरूर करें कि अगर आप 21 दिन तक आए है तो थोड़ा सा अपने आपको push भी करना चाहिए अगर आप ये consistency follow करते समय आपको उसमें एक भी दिन miss नहीं करना चाहिए practice करने में and implement करने के लिए क्योंकि जब आप उसमें से एक भी दिन miss करते है तो वहाँ पर आप अपने mind को ये बता रहे कि मैं इस चीज़ को करने के लिए overcome करने के लिए ज़्यादा serious नहीं हूँ आपको ये दिखाना है कि मैं बहुत serious हूँ आपको एक भी दिन वहाँ पर miss नहीं करना है जब आप ये चीज़ daily business पर consistently करते है तो हो सकता है कि आप जो expect करते result वो आपको ना मिले कुछ दिनों तक और आप ये कहें कि हम तो वहाँ पर fail हो चुके हैं stammering को और कम करने के लिए बट दोस्तों ये बात आप मेरी हमेशा life में याद रखना कि there is no failure only feedback life में आपको कभी भी failure नहीं मिलता है आपको हमेशा ही एक feedback मिलता है कि आपने वहाँ पर क्या गलती की तो जब भी आप अपने life में consistent है जब भी आप practice करके implement कर रहे और जब आप कही पर आपको लगता है क्या fail हो चुके है तो वहाँ पर आप fail नहीं है आप वहाँ पर वो देखे कि इसमें मैंने क्या गलती की आपको हमेशा वहाँ पर एक feedback ज़रूर मिलेगा और वो feedback लेकर आपको improve करना है कल के लिए दूसरे दिन के लिए तो अगर आपका ये सही mindset होगा consistency के लिए तो वहाँ पर आपको बहुत अच्छा फाइदा ज़रूर मिलता है दोस्तो अगर आपको stammering को overcome करना है तो आपको अपना mindset सही रखना पड़ेगा कुछ दिनों के लिए क्योंकि ये आपको decide करना है कि आपको stammering lifetime के लिए चाहिए या फिर आप अपने stammering को कुछ हपतों में इसको overcome करना चाहता है decision आपका है decision आपको लेना है बट कुछ ये दिन जो होने वाले है जहाँ पर आप अपने stammering को face करेंगे हो सकता है वो आपके life के बहुत difficult दिन हो वहाँ पर आप बहुत सार अपना fear को face कर रहे हो लोगों से बात करें आपको बहुत सारे failure आ रहे है बट ये जरूर धान रखना है कि अगर आपका ये जो struggle है वो बस कुछ ही दिनों का है उसके बाद आपके life से ये stammering हट जाएगी और आप जो सोच रहे थे कि ये lifetime तक मेर अच्छे तरीके से जी पाएंगे जैसे कि मैं आपके सामने एक example हूँ अगर आप मुझे पूछेंगे कि क्या stammering हमारी overcome होती है बिल्कुल stammering आपकी overcome होती है बस आपको थोड़ा आपने आपको push करना पड़ेगा right practice करने पड़ती है और consistency के सार आपको implement करना पड़ता है अबी तक देखा है तो बस आप इस वीडियो को end होने के बाद दूसरा वीडियो मत देखना एक pain paper लेकर उसमें लिखना जरूर कि आप आज के बाद 21 दिन के लिए क्या क्या करने वाले आप अपने schedule को बराबर लिखना start कीजे दोस्तों आपको वीडियो best ever advice on stammering कैसा लगा प्लीज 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 मुझे comment करके बताइए अगर आपको वीडियो दिल से पसन है अगर आपको वीडियो बहुत ही helpful लगा अपने दोस्तों के साथ इसको जरू शेर कीजे like जरू कीजे आपके comment जरू comment box मत है सारे के सारे link आपको description box में मिल जाएगी और सबसे important बात ये है कि अगर आप मेरे चानल पर फर्स टाम है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजे बेल अगर उनको प्रेस कीजे तो उस्तों मिलते है ऐसे ही नए अच्छे और मोटेशन वीडियो के साथ थैंक्स वर वाचिंग